So guys, आज की वीडियो में हम लोग iPhone 15 की नई modifications of features के बारे हम बात करने जा रहे हैं लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि 12 September 2013 से प्रीबुगिंग स्टार्ट हो चुकी है और 22 September तक यह market में easily available हो जाएगा आप किसी भी अपने store पे जाकर इसे purchase कर सकते हैं लेकिन अगर आप लोग इसे pre-order करना चाहते हैं तो यह वीडियो आप ही लोगों के लिए है तो guys इस वीडियो को पूरा देखिएगा तो सबसे पहले जो सबसे बाव modification जो iPhone ने अपने iPhone 15 में किया है वो है titanium की body जी हाँ guys तो iPhone 15 में आपको titanium की body मलती है जो कि अभी तक किसी भी brand ने ऐसा नहीं किया है कि अपने mobile में titanium की body दी गई हो तो यह काफी बड़ी बात है इस से phone की durability काफी बढ़ जाती है और मेरे खाल से अब तक का सबसे durable phone होगा क्योंकि इसमें titanium की body मिलती है लेकिन titanium की body आप लोगों को सिर्फ iPhone 15 Pro और iPhone 15 Pro Max में मिलती है आपको 15 और 15 Ultra में titanium की body नहीं मिलती है और guys दूसरा सबसे बड़ा modification आप लोगों को iPhone 15 में Dynamic Island iPhone के basic model में मिलेगा जहने कि अब आप Dynamic Island का मज़ा basic model में भी ले सकने है पहले आपको Dynamic Island सिर्फ iPhone के pro और pro max models में मिलता था लेकिन अब आप लोगों को Dynamic Island iPhone के basic models में मिलेगा तो यह भी काफी बड़ी बात है अब आप लोग Dynamic Island का मज़ा iPhone के basic model में भी ले सकते है और guys iPhone 15 में एक और बड़ा modification किया गया है वह उसके camera में तो guys अब आपको iPhone में 48 Megapixel का camera मिलेगा यह बाद सुनके में भी शुक हो गये था क्योंकि कहा iPhone अपने पुराने फोन 5-10 Megapixel तक के बेचता था और अब iPhone सीधा अपने फोन में 48 Megapixel दे रहा है पता नही कौन सा जादू करके आया iPhone तो guys यह काफी बड़ा modification है पहले iPhone काफी कम Megapixel के phone बेचता था लेकिन अब उसने Megapixel को काफी बड़ा दिया है यह भी काफी बड़ी बात है तो iPhone 15 के basic model में आपको A16 chipset मिलती है और iPhone 15 Pro और Pro Max model में आपको A17 chipset मिलती है जो की अब तक का सबसे जादा powerful chipset है इस chipset के साथ आपको gaming experience एक next level चला जाएगा तो इस chipset के साथ आपको अपने किसी भी game को full graphics पे बिना lag के खेल सकते हैं वो भी बिना किसी दिक्तत के है तो A17 chipset अभी तक की सबसे जादा powerful chipset है जिसमें आप किसी भी type की कोई भी चीज़ प्रफॉर्म कर सकते है बिना किसी लेख के आप कित्ती भी heavy editing कर सकते हैं कुछ भी कर सकते हैं आप उस chipset में बहुत ज्यादा ही powerful chipset लगा दी गई है इसमें और आइफोन में अब silent और vibration button हटाकर एक action button add कर दिये गया है जिससे आप अपने mobile के अलगए features profound पर सकते हैं आप इस बटन पर क्लिक करके अपना camera क्लिक कर सकते हैं इस पर क्लिक करके आप अपना mobile silent भी कर सकते हैं vibration भी कर सकते हैं sound on भी कर सकते हैं लोग की lights भी on off कर सकते हैं तो यह काफी बड़ी फीचर मिलता है आपको इसमें आप ऐएफों 15 अप टाइप C पोर्ट के साथ आए इसका मतलब है आप इसमें fast charging के परफॉर्म कर सकते हैं क्योंकि जब आप एप लाइफों lightning के साथा आता था तभाप इसमें fast charging कर सकते हैं लेकिन अब आप इसमें fast charging कर सकते हो और इसके Type-C port के साथ आप डिरेक्ली इसमें कोई SSD वगारा कनेक्ट करके डिरेक्ली उस SSD में ही रिकॉर्डिंग कर सकते हैं अब आप अपने फोन से रिकॉर्डिंग करेंगे लेकिन फाल डिरेक्ली आप ही SSD ड्राइव में स्वेटी जाएगी वो भी एक केवल के थूरू तो यह भी काफी बड़िया फीचर है और आइफोन में याने से अब काफी जादा आप आसानी हो जाएगी क्योंकि अब आप आने वाली है चार्जिंग इशू नहीं आने वाला है किसी भी टाइप का तो यह क्राफी अच्छे मोडिफिकेशन करें आइफोन में इसमें तो आइफोन 15 में आपको सूपर एडिना HDR डिस्प्ले मिलती है तो इस डिस्प्ले में हर चीज की काफी बढ़ आती है क्योंकि भ और ऐसी मज़ेदार वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई